ये चुनाव गारंटी वाला है कि लेकिन जनता को किसकी गारंटी पसंद आएगी ये तो तीन दिसंबर को पता चलेगा। इसी पर कुरुक्षेत्र में चर्चा जारी है। शहजाद पूनावाला, अतुल लौंडे हमारे साथ हैं। शहजाद, बात पूरी कीजिए जल्दी से, उसके बाद मैं अतुल जी से जवाब लूंगी।
देखिए गौनिका, आपके चैनल ने दो लोगों को ही बुलाया है, इसका मतलब कि समय की कोई कमी नहीं है किसी के पास भी। मैंने पूरा समय इनको सुना, वो लंबा बोलते हैं, मैं बीच में नहीं बोलता, और जब मेरी बारी आती है तो लगातार वो डिस्टर्ब करते हैं। या तो आपका चैनल इस पर कार्रवाई करे या तो आप इसको रोकने का प्रयास करें।
शहजाद, इक्वल टाइम इक्वल टाइम दिया जा रहा है दोनों को।
मुझे लगता है कि एक अच्छी डिबेट होनी है तो ये तरीका नहीं है।
मैं कोई टाइमिंग, मैं कोई वॉच लेके आ नहीं बैठी हूँ कि मैं किसी का टाइमिंग नोट करूं।
हाँ नहीं नहीं, आप इक्वल टाइम दे रही है, पर मुझे 500 बार, भाई इक्वल टाइम का क्या मतलब होगा अगर मुझे बार बार इंटरप्ट किया जाएगा?
हाँ
आप प्लीज देख लीजिए, एक भी स्टेटमेंट मेरा बिना इंटरप्शन के नहीं हुआ है।
ठीक है शहजाद, बोलिए। अतुल जी अभी इंटरप्ट मत कीजिएगा, एक बार बात पूरी करने दें।
आपसे तो मैं कोई ज्यादा टाइम नहीं मांग रहा हूं, मैं आपसे यही कह रहा हूं कि इंटरप्शन मत करवाइए, दो ही लोग हैं।
ठीक है बोलिए।
हाँ हाँ। अब गौनिका जी, गौनिका जी जो दूसरा सवाल था आपका कि क्या रिपोर्ट आई है, क्या ऐसी रिपोर्ट आ रही है, गौनिका जी बताइए मुझे कि छत्तीसगढ़ में शराबबंदी का वादा किया था ना इन्होंने, शराब घोटाला हुआ और कोर्ट ने अभी 6 अक्टूबर को लोगों की बेल कैंसिल की और कहा कि शराब घोटाला हुआ है। और यहाँ पर आम आदमी पार्टी जो इनके इंडिया अलायंस की साथी है, इन्होंने छत्तीसगढ़ में कहा है ईडी ने बेहतरीन काम किया है और मुख्यमंत्री जो बाघेल है उनको गिरफ्तार करना चाहिए। क्या आम आदमी पार्टी ईडी के साथ खड़ी है क्या, जो विद्वेष कर रही है? अच्छा दूसरा बताइए, पीएससी स्कैम, भर्ती घोटाला, इस भर्ती घोटाले में अठारह नियुक्तियां जो हुई है जिसमें कांग्रेस के नेताओं को नियुक्तियां मिली, कांग्रेस के नेताओं के बच्चों को नियुक्तियां मिली, कांग्रेस के इन नियुक्तियों को हाईकोर्ट ने खारिज किया है। क्या हाईकोर्ट भी मिली हुई है क्या? डीएमएफ घोटाला जिसके बारे में मोहन मरकम इनके पूर्व प्रदेश अध्यक्ष है छत्तीसगढ़ के, उन्होंने बताया है। बताइए अब जो घोटाला हो रहा है जिसमें महादेव के नाम पर भी लूटा गया है, उसमें 508 करोड़ रुपए देश में मोदी जी ने रुपए कार्ड दिया है, यहां पर भूपे कार्ड है, मतलब 5000 करोड़ का घोटाला शुभम सोनी से लेकर किस प्रकार से वहां पर चंद्रभूषण वर्मा एएसआई चौसठ करोड़ रुपए लेते हैं और नेताओं को देते हैं और महादेव से लेकर देते हैं, इसका सारा प्रमाण सामने आ चुका है। ये झूठ बात है तो चंद्रभूषण वर्मा से मिले थे नहीं मिले थे मुख्यमंत्री बघेल, बताइए क्या वो उनके ओएसडी के रिश्तेदार है या नहीं है? गोबर में घोटाला, गोठान में घोटाला, कोई ऐसी जगह नहीं जहां पर घोटाला नहीं छोड़ा। और वही स्थिति राजस्थान में है। राजस्थान में तो ऐसा घोटाला किया है कि सोने की ईंटें योजना भवन में मिली, क्या गलत बात कह रहा हूं? अभी चांदी मिला है कोटा में, अभी रुपए बरामद हुए हैं गणेश लॉकर में, तो ये कहां से आ रहा है?
आदिवासी कौन है जिसको निकाला और बीजेपी ने टिकट दे दी? हाँ?
ये आलू से सोना बनाने वाली मशीन से निकल रहा है क्या सारा सोना?
नहीं नहीं उसने अत्याचार किया और उसको।
और मैं केवल एक ही चीज पूछ रहा हूं, अगर इतनी गारंटी है अशोक गहलोत के कामों की तो rahul gandhi उनके पास कैंपेनिंग करने क्यों नहीं जा रहे? कब जाएंगे rahul gandhi? वो आ ही नहीं रहे, क्योंकि उनको भी पता है कि राजस्थान में सरकार चंद दिनों की मेहमान है, क्योंकि हर गारंटी को तोड़ने का काम अशोक गहलोत ने किया है।
ठीक है ठीक है ठीक है। अतुल जी, इनका जवाब तो दीजिएगा कि rahul gandhi क्यों नहीं आ रहे। इसके अलावा इसी बात को का जिक्र भी पीएम ने किया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के नेता घर से नहीं निकल रहे हैं, कुछ नेता ऐसे हैं जिन्होंने हार मान ली है, जो बाहर जाना ही नहीं चाहते, जो प्रचार करना ही नहीं चाहते। कौन ऐसे नेता हैं? क्या है आपकी पार्टी में कोई ऐसा जो प्रचार करने जा ही नहीं रहा है?
देखिए, मैं राजस्थान में अभी एक महीने से हूँ और जितना झूठ ये बोल सकते हैं ये बोल रहे हैं। इन्हें पता ही नहीं है कि राजस्थान में राहुल जी आ चुके हैं, उनके प्रोग्राम्स कल से शुरू हो रहे हैं, इन्हें पता ही नहीं है।
हम्म।
अब ये राजस्थान में बैठे, जयपुर में बैठे, मुझे पता है। चले मैं आए, आप आइए, मैं आपको लेकर चलता हूँ, मिलवा देता हूँ। आए हैं वो प्रचार में। तो ये पहला झूठ आपका। दूसरा, आपको इतनी संवेदनशीलता सिर्फ टीवी पर दिखानी आती है, लेकिन गिरिराज सिंह मलिंगा जिसे टर्मिनेट किया, जिसे निलंबित कर दिया पार्टी ने एक दलित व्यक्ति पर एट्रोसिटी करने की वजह से, वो इनके पार्टी में गया, उसको टिकट दे दिया दूसरे दिन भाजपा ने। इनकी संवेदनशीलता देखिए, इनकी संवेदनशीलता देखिए। एक लाख विद्यार्थियों का नुकसान किया व्यापम घोटाले में, सौ से ज्यादा लोगों की मृत्यु हो गई। जो उस घोटाले को उजागर करने गया उसकी मृत्यु हो जाती थी, सौ लोग से ज्यादा की मृत्यु हो गई है, उसकी ये बात नहीं करेंगे। महादेव ऐप में जो अप्रूवर बना असीम दास, वो भाजपा का कार्यकर्ता निकला। इमीडिएट दूसरे ही दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस लेके हमने दुनिया के सामने ये भी सच रख दिया। पहले कोई और था और अचानक से एक व्यक्ति आता है सामने और वो कहता है कि मैं हूं। और जब महादेव ऐप को बैन करने के लिए भूपेश बघेल जी ने खत लिखा प्रधानमंत्री जी को, होम मिनिस्टर जी को, तो फिर इन्होंने महादेव ऐप तभी बैन क्यों नहीं किया? यह पहला सवाल है। ढाई सौ से ज्यादा लैपटॉप जब्त किए गए, साढ़े चार सौ से ज्यादा केसेस हुई, पांच सौ से ज्यादा लोग गिरफ्तार हो गए। ये सारी कार्रवाई करने वाले भूपेश बघेल जी गलत है। और इनके पास साइबर सिक्योरिटी है, इनके पास रॉ है, इनके पास आईबी है, और कोई बैठ के दुबई से यहां फ्रॉड कर रहा है साइबर, और प्रधानमंत्री जी देख रहे हैं, देश की केंद्र सरकार देख रही है, कैसे होता है ये?
हम्म।
और पहले जब बैन करने की मांग कर चुका था स्टेट गवर्नमेंट, तो आपने बैन क्यों नहीं किया? और कोई क, क, कल जाके मैं टीवी पे कह दूं कि मुझे मोदी जी ने कहा कि पांच सौ करोड़ दे रहा हूं, तुम आ जाओ, तो मान लोगे क्या? ऐसे सबूत होते हैं, ऐसे क्रिएशन होते हैं चीजों के?
लेकिन अतुल जी, हम्म।
ऐसे कई सबूत मैं दिखा सकता हूं। ये तालिब हुसैन शाह, तालिब हुसैन शाह, ये इनका सोशल मीडिया का हेड कश्मीर का, ये टेररिज्म में इन्वॉल्व है, इसके फोटो अमित शाह जी के साथ में आते हैं।
ठीक है,
आज हमें ये शक और देश की जनता को ये शक पैदा होने लगा है कि सारा हिंदू मुसलमान करने की वजह से इन्हीं लोग इन्वॉल्व करके ये सारा करते हैं क्या?
ठीक है। अतुल जी, अतुल जी, भूपेश बघेल लगातार ये कह, भूपेश बघेल, भूपेश बघेल जवाब दे रहे हैं महादेव ऐप पे, लेकिन वो ये क्यों नहीं कह रहे कि वो शुभम सोनी को नहीं जानते, वो कभी शुभम सोनी से नहीं मिले?
प्रोवोक यही करते हैं क्या? जहर यही मिला रहे हैं क्या इस देश के सौहार्द में, धार्मिक सौहार्द में, सारे सौहार्द में?
शुभम सोनी ने तो वीडियो बनाकर बाकायदा ये कहा कि वो भूपेश बघेल को पैसे उसने दिए।
कह, कह दिया गोनिका जी, गोनिका जी, गोनिका जी, उन्होंने कह दिया, स्पष्ट तरीके से कह दिया कि मैं ऐसे किसी व्यक्ति को जानता नहीं हूं।
हम्म।
उन्होंने एकदम स्पष्ट तरीके से कह दिया है और दूसरे ही दिन कह दिया, ऐसा नहीं कि उन्होंने कहा नहीं है। बात यहां आती है कि केंद्र सरकार को जब रिक्वेस्ट चली गई थी कि महादेव ऐप को बैन कीजिए, आपने क्यों नहीं किया? कार्रवाई तो भूपेश बघेल जी ने किया तो वो गलत है, यानी आप सौ बार झूठ बोलोगे तो सही हो जाएगा, लेकिन केंद्र सरकार ने कार्रवाई नहीं की तो केंद्र सरकार ने कुछ कुछ नहीं, केंद्र सरकार सब साफ सुथरा है, देश प्रेमी है, साइबर सिक्योरिटी इंटरनेशनल बॉर्डर्स की उनके पास है, आईबी उनके पास है, रॉ उनके पास है,
हम्म। ठीक है,
गौनिका।
ठीक है,
और इंटरनेशनल लेवल कोई दुबई में बैठ के फ्रॉड कर रहा है और उसे रोक नहीं पा रहे, उसके लिए भी भूपेश बघेल जी जिम्मेदार है।
ठीक है,
यह अजीब न्याय है।
ठीक है।